Respected viewers, likers and subscribers, welcome to our channel जिसका नाम है हिंदी साहित्य और व्याकरण गुरु। चलिए शुरू करते हैं हमारा हिंदी साहित्य के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज में ये हमारा भाग आठ है। तो पहला प्रश्न है, बनारस वासी भारतेंदु हरीशचंद्र ने किसे परदेसी भाषा का नाम दिया था? ए खड़ी बोली, बी अंग्रेजी, सी संस्कृत या डी उर्दू। तो ऑप्शन बी सही है यहाँ पर, अंग्रेजी को, क्योंकि आज भी वो परदेसी भाषा होते हुए भी हमारे घर में बहुत अच्छे से बैठी है। <laughs> भाषा के अर्थ में पाली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग इसने किया था। A Gautam Buddha, B Max Muller, C Buddha Ghosh या डी राजशेखर। तो ऑप्शन सी सही है, बुद्ध घोष। भाषा के अर्थ में अपभ्रंश का सर्वप्रथम प्रयोग मिलता है ए छठी शताब्दी में, बी सातवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, सी आठवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में या डी उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो ऑप्शन इसमें से भाषा के अर्थ में अपभ्रंश का सर्वप्रथम प्रयोग छठी शताब्दी से शुरू हो गया था। ठीक है। अपनी मातृभाषा के प्रति असीम प्रेम की प्रतीक पंक्ति निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, इस साहित्यकार की है। A Bharatendu Harishchandra, B Jagannath Das Ratnakar, C Jaishankar Prasad या डी मैथिली शरण गुप्त। तो इसमें से ऑप्शन ए सही है, भारतेंदु हरीशचंद्र। मागधी इस भाषा का वैकल्पिक नाम है। A Sanskrit, B Pali, C प्राकृत या डी अपभ्रंश। तो अब इसमें से किसका वैकल्पिक नाम है मागधी? ऑप्शन बी सही है, पाली। इस भाषा को सर्वाधिक हीनत्व बोधक शब्दों से अभिहित किया गया है। ए प्राकृत, बी अपभ्रंश या सी उर्दू या डी हिंदुस्तानी। तो अपभ्रंश आना चाहिए आंसर, क्योंकि इसे अपभ्रष्ट या गिरी हुई भाषा या भ्रष्ट हुई भाषा का नाम दिया गया है, तो इसमें ऑप्शन बी सही है। संपर्क भाषा के रूप में जानी जाती है। ए खड़ी बोली, बी संस्कृत, सी अंग्रेजी या डी उर्दू। तो ऑप्शन ए सही है, संपर्क भाषा हमारी खड़ी बोली है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित बोलियों में से सर्वप्रधान बोली कौन सी है? A Awadhi, B Bagheli, C Chhattisgarhi या डी बांगरू। तो ऑप्शन इसमें ए सही है, अवधी। प्राचीन देवनागरी लिपि का विकास हुआ था। ए सेमेटिक अरमाइक भाषा लिपि से, सॉरी, बी ब्राह्मी लिपि से, सी गुरुमुखी लिपि से या डी नेपाली से। तो ऑप्शन इसमें बी सही है, ब्राह्मी लिपि से देवनागरी लिपि का विकास हुआ। नेक्स्ट है, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया? हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा आपको पता ही होगा, फिर भी ऑप्शन पढ़ लेते हैं। प्रताप नारायण मिश्र, भारतेंदु हरीशचंद्र या सी मैथिली शरण गुप्त या डी श्रीधर पाठक। तो ऑप्शन ए सही है। प्रताप नारायण मिश्र पता ही है आपने को। गधे के होंठ वाली लिपि कौन सी कहलाती है? ए कुटिल, बी खरोष्ठी या सी महाजनी या डी कैथी। तो ऑप्शन बी सही है, गधे के होंठ वाली लिपि है खरोष्ठी। व्यवहारिक खड़ी बोली गद्य की प्रथम पुस्तक का नाम क्या है? ए भाषा योग वशिष्ठ, अगहन महात्म्य या वैशाख महात्म्य या डी प्रेम सागर। प्रेम सागर लल्लूलाल द्वारा लिखा गया व्यवहारिक खड़ी बोली गद्य का यह प्रथम पुस्तक मानी जाती है। वैसे भाषा योग वशिष्ठ राम प्रसाद निरंजनी की खड़ी बोली गद्य की प्रथम पुस्तक मानी जाती है, लेकिन व्यवहारिक में प्रेम सागर। हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? A Bharatendu Harishchandra, B Balkrishna Bhatt, C Pratap Narayan Mishra या केशवराम भट्ट। तो ऑप्शन बी सही है, डी प्रदीप के संपादक बालकृष्ण भट्ट। नागरी प्रचारिणी सभा काशी की स्थापना वर्ष क्या था? यह पिछले वीडियो में पहला ही क्वेश्चन किया था, फिर भी ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ए अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ अठारह, अठारह सौ सत्तानवे या उन्नीस सौ एक। तो इनमें से ऑप्शन ए सही है, अठारह सौ तिरानवे। हिंदी शब्द सागर के संपादक का क्या नाम है? सॉरी पंडित रामचंद्र शुक्ल, बी बाबू श्याम सुंदर दास या सी वेणी प्रसाद या डी चंद्रवली पांडे। तो इनमें से ऑप्शन ए सही है। आपको याद होगा इनका हिंदी साहित्य का इतिहास जो है वो हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में हिंदी साहित्य का विकास नाम से प्रकाशित हुआ था। तो ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना हुई 1911, अठारह सौ अट्ठानवे, 1910 या 1922। ये भी हम पिछले वीडियोस में कर चुके हैं, तो इसका आंसर आएगा 1910 में हिंदी साहित्य सम्मेलन, अठारह सौ तिरानवे में नागरी प्रचारिणी सभा। भाषा सर्वेक्षण के लेखक का क्या नाम है? ऑप्शन है पंडित रामचंद्र शुक्ल, ग्रियर्सन, गिल क्राइस्ट या श्याम सुंदर दास। तो ऑप्शन बी सही है, ग्रियर्सन। भाषा सर्वेक्षण के लेखक कौन है? ग्रियर्सन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्राण कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन, सेठ गोविंद दास, श्री नारायण चतुर्वेदी या वासुदेव सिंह। तो इनमें से पुरुषोत्तम दास टंडन का ही सबसे ज़्यादा नाम आता है, तो ऑप्शन ए सही है। संविधान के अनुसार स्वतंत्र रूप से भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी बन जाएगी। दस वर्ष में, पंद्रह वर्ष में कोई अवधि नहीं, वह है बनने का प्रश्न ही नहीं है। ऑप्शन सी है कि कोई अवधि नहीं। जब नया संविधान का बाद में संशोधन हुआ तो उसमें आ, यही कहा गया था कि कोई आ, जब तक हो जाएगा तब तक, तो आज तक तो हुआ नहीं और मुझे लगता भी नहीं कि कभी होगा। आपकी क्या राय है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही हमारे साथ यही है, अगर हिंदी प्रॉपर हमारी बोलचाल की भाषा भी हो जाए, हमारे देश की भाषा हो जाए और हम उसको बोलने में अपना मान सम्मान भी समझने लगें, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। नहीं तो हम इसी तरह से दोगला सा जीवन जीते रहेंगे। हम अंदर से कुछ और हैं, बाहर से कुछ और हैं। जैसे हम अंदर से प्रॉपर उसी तरह से खाना पसंद करते हैं जैसे हम खाते हैं, जैसे हमारी इच्छा होती है, हम वही भाषा में बात करते हैं, वही बोली में बात करते हैं जिसमें हम चाहते हैं घर में। लेकिन बाहर बाहर आते ही हमारी टोन ही चेंज हो जाती है। ख़ास तौर पे गर्ल्स तो बहुत ही स्टाइल मारने की कोशिश करती हैं, उनको ये नहीं समझ आता किसी को भी कि घर में वही <laughs> प्रॉपर घर वाली बोली में बात कर रही होती हैं। I don't know कि ऐसा क्यों है कि हम एक अलग सा दोगला सा जीवन जीते हैं, खुद अंदर से कुछ और होते हैं और दूसरों को कुछ और दिखाते हैं। हमें अपना सुधार पहले करना चाहिए। मैं खुद भी अंग्रेज़ी के का, काफ़ी शब्दों का प्रयोग करती हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक दिखावा सा करती हूँ। वो मेरे मदर टंग में जैसे हम काउंट करते हैं वो इस तरह से हैं, ना कि एक दिखावे के लिए हैं। दिखावे को छोड़ें तो शायद हम हिंदी को आगे बढ़ा पाएंगे। चलिए देखते हैं कब तक, हमारे जीवन में तो हो नहीं पाएगा, आगे शायद हिंदी ही ना रहे। तो देखते हैं क्या होता है भविष्य। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है, इसके कंटेंट अच्छा लगता है, अगर आपको इसका विषय वस्तु अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और सब्सक्राइब का जो बटन है अगर आपका वो लाल रंग का है तो प्लीज़ उसे दबाकर सलेटी रंग का कर दें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर दबा दें, घंटी पर दबा ही दें। घंटी दबा के फिर हम स्कूल में जाते हैं तो पढ़ाई भी अच्छे से होती है ना। तो शुरू कर, नेक्स्ट आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। जैसे ये क्वेश्चन आता है मेरा मूड वहीं पे डाउन हो जाता है, मैं बहुत दिमाग ख़राब हो जाता है कि क्या हम अपने ही देश में पराया सा जीवन जीते हैं, पराई भाषा को अपना मानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथिली भाषा के संबंध में यह कथन असत्य है। ए, इनमें अनेक उपबोलियां हैं। बी, इसका विकास मागधी अपभ्रंश के मध्य रूप से हुआ। प्रख्यात कवि मैथिली शरण गुप्त के नाम पर इसका नामकरण हुआ। <laughs> डी, विद्यापति ने अपनी रचनाएं इसी में की हैं। तो क्लियर ही है कि इसमें सी ऑप्शन ही टिक होगा। मैथिली शरण गुप्त का जन्म तो कब हुआ और मैथिली भाषा कब से चल रही है। पंजाबी भाषा के प्रथम कवि कौन माने जाते हैं? A Arjun Dev, B Baba Farid Shakarganj, C Guru Nanak Dev ji या डी अमृता प्रीतम। तो इसमें हम बी ऑप्शन को टिक करेंगे, बाबा फरीद शकरगंज।
शंकरगंज। लोकप्रिय रचना हीर रांझा जो पंजाबी में रची गई के रचयिता कौन है? ए वारिस शाह, महीप सिंह, मोहन सिंह या डी उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो इसमें ऑप्शन ए सही है, वारिस शाह। महीप सिंह जी तो बहुत बात की बात है। दिलाही इस भाषा का दूसरा नाम है। बांगरू, बुंदेली, मेवाती, लहंदा। ऑप्शन डी सही है, लहंदा। साहित्य के नाम पर इस भाषा में सिख धर्म का एकमात्र जन्म साखी ग्रंथ मिलता है। पंजाबी, लहंदा, सिंधी, राजस्थानी। साहित्य के नाम पर इस भाषा में सिख धर्म का एकमात्र जन्म साखी ग्रंथ मिलता है। ऑप्शन इसमें बी सही है, लहंदा। लहंदा से ही पंजाबी का विकास हुआ था। लंडा इस भाषा की अपनी लिपि है, लहंदा, सिंधी, उड़िया, मगही। तो ऑप्शन बी बी सही है, सिंधी। कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? ए लाल कवि छत्र प्रकाश बुंदेली बिल्कुल सही है। बी तुलसी रामचरितमानस अवधि ये भी सही है। वारिस शाह हीर रांझा पंजाबी हम ऊपर क्वेश्चन कर ही चुके हैं, ये भी सही है। शाह शाहल तीफ शाहजो रिसालो मराठी, डी ऑप्शन सही नहीं लग रहा है, बाकी ऊपर वाले तीन सही हैं। भारत ईरानी शाखा की गौण शाखा दर्द का निम्नलिखित में से यह विभाग नहीं है। ए खेवार, खोवार, काफिर, शीला, गिलगिती, बघेली। तो ऑप्शन इसमें डी दिया हुआ है, बघेली। मुझे इस क्वेश्चन का कोई खास आइडिया नहीं है, मैं भी आंसर देखकर ही बोल रही हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, best of luck और प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।